सबको जय मसीह की। Born to win कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आपको आपके प्रेम के लिए हम धन्यवाद देते हैं जो आपने अपने ईमेल के द्वारा, फ़ोन करने के द्वारा हमें उत्साहित किया है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपका जीवन परमेश्वर इस कार्यक्रम के द्वारा बदल रहा है। हम आपको तहे दिल से धन्यवाद देते हैं कि आप हमारे साथ खड़े हैं और इसलिए इस कार्यक्रम को हम परमेश्वर के अनुग्रह के अनुसार लगातार प्रसारित कर रहे हैं। यदि आप और भी वीडियोस जो है देखना चाहते हैं इस संदेश का, तो ज़रूर से Rakesh Paul जीएनसी यूट्यूब में सब्सक्राइब करें। परमेश्वर आपको बहुतायत से आशीष देंगे और दूसरों को भी बताएं ताकि वो भी परमेश्वर के वचन को सुन सके। आइए हम परमेश्वर के वचन को सुनने से पहले बाइबल को अपने हाथ में ले लें और मेरे साथ बोलेंगे, ये मेरी बाइबल है, इसमें जो लिखा वो सत्य है, इसमें जो लिखा वो मैं हूँ, इसमें जो लिखा वो मैं कर सकता हूँ। आज मैं परमेश्वर के वचन को सुनूंगा और मैं कहता हूँ मेरा जीवन बदलने के लिए तैयार है। हालेलुया। अक्सर लोग जो है अपने जीवन में बहुत सारे चुनौतियों को झेलते हैं। यदि आप सही निर्णय लेंगे अपने जीवन में तो अपने जीवन को फ्रूटफुल बना सकते हैं। यदि गलत निर्णय लेंगे तो अपने जीवन को रुइन कर सकते हैं, नाश कर सकते हैं। और हर व्यक्ति का जीने का एक अलग विचार होता है, एक सोच होता है। लेकिन स्क्रिप्चर हमें बताता है कि जब हम यीशु मसीह को अपने जीवन में ग्रहण करते हैं, उसे अपने जीवन में बुलाते हैं, तो एक खास प्रकार की जीवन शैली परमेश्वर हमारे जीवन से चाहता है। यीशु ने कहा, तुम मेरे मित्र ठहरोगे यदि तुम मेरे आज्ञाओं को मानते हो। तो बाइबल में जो है एक पैटर्न दिया हुआ है, जीवन शैली दी गई है कि किस प्रकार से हम जीवन जिए। हम ऐसा नहीं कर सकते कि क्रिश्चियन है लेकिन अपने मन से, अपने सोच के अनुसार इस प्रकार से जीवन जिए जो बाइबल के विपरीत हो। एक लाइफस्टाइल जो है हमें अपनाना पड़ेगा और वो अचानक से नहीं आता है, उसे सीखना पड़ता है।
मैंने सुना है कि कोई भी हैबिट आपको बनाने के लिए 21 डेज चाहिए और कोई भी हैबिट को तोड़ने के लिए 21 डेज चाहिए। यदि आप प्रार्थना का हैबिट बनाना चाहते हैं तो कम से कम लगातार 21 दिन जो है प्रार्थना करें, आपको खुद ब खुद उसका हैबिट हो जाएगा। उसी प्रकार वचन पढ़ने का हैबिट लोगों को होना चाहिए। परमेश्वर के वचन के विषय में पढ़ने का हैबिट होना चाहिए। आज मैं आपको अ Wise Lifestyle के विषय में बता रहा हूँ। एक बुद्धिमानी वाली जीवन शैली के विषय में मैं आपको बता रहा हूँ। आइए अपने बाइबल को हम लोग खोलेंगे। इफिसियों की पत्री 5 अध्याय और 15 पद से 21 पद तक हम देखेंगे। इफिसियों 5 अध्याय 15 पद से 21 पद। यहाँ पर एक Wise Lifestyle के विषय में बताया गया है और यहाँ इस प्रकार लिखा है, इसलिए ध्यान से देखो कि कैसी चाल चलते हो, निर्बुद्धियों के समान नहीं पर बुद्धिमानों के समान चलो। अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। इस कारण निर्बुद्धि ना हो, पर ध्यान से समझो कि प्रभु की इच्छा क्या है। दाखरस से मतवाले ना बनो क्योंकि इससे लुचपन होता है, पर आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ और आपस में भजन और स्तुतिगान और आत्मिक गीत गाया करो और अपने अपने मन में प्रभु के सामने गाते और कीर्तन करते रहो। और सदा सब बातों के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता का धन्यवाद करते रहो। मसीह के भय से एक दूसरे के अधीन रहो। परमेश्वर इस वचन पर पढ़ जाने पर बहुत बड़ी आशीष दे। यहाँ पर कुछ बातों को पौलुस बताता है कि किस प्रकार से हम एक Wise Lifestyle हम जी सकते हैं। बुद्धिमान का जो है चाल चलन हम अपने जीवन में ले सकते हैं। सबसे पहली बात जो है हम देखते हैं वो ये है, make the best use of time. जो पौलुस बोलता है कि अपने समय का जो है अवसर को जो है बहुमूल्य समझो। यदि आप बुद्धिमान हैं तो अपने जो अवसर आपको प्राप्त होते हैं उसको जो है आप उसका उपयोग करेंगे। इंग्लिश में लिखा है making the most of every opportunity because the days are evil. Most of the opportunities, जितने अवसर आपको मिलते हैं। और Hindi में लिखा हुआ है कि निर्बुद्धियों के समान नहीं, बुद्धिमानों के समान चलो, अवसर को बहुमूल्य समझो क्योंकि दिन बुरे हैं। यहाँ पे जो टाइम अपॉर्चुनिटी जो लिखा हुआ, अवसर लिखा है, तो यूनानी शब्द जो है कायरोस का इस्तेमाल किया गया है। कायरोस जो है, जो शब्द है उसका मतलब होता है अवसर या समय। कायरोस का मतलब होता है ए पॉइंट ऑफ टाइम और अ पीरियड ऑफ टाइम। आपको जितने भी मौके मिलते हैं उसका उपयोग करना है। यदि आपको इंजीनियर बनना है लेकिन आप जो है पढ़ लिए हैं और पढ़ रहे हैं और बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं और कुछ आपको पार्ट टाइम स्विगी या जोमेटो में नौकरी मिल जाती है तो उसको करें, उसको करते हुए आप पढ़ाई कर सकते हैं। जो भी अवसर जो है आपको मिला है उस पीरियड ऑफ टाइम में उसको इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। अक्सर बहुत सारे यूथ मुझे कहते हैं कि पास्टर Rakesh Paul, मैं आपके समान बनना चाहता हूँ, आप बोलते हैं, बहुत से लोग सुनते हैं, मैं आप जो करते हैं मैं वो करना चाहता हूँ। मैं हम उनसे कहता हूँ, मैं जो करता हूँ आप वो करना चाहते हैं, लेकिन मैंने जो किया है यहाँ तक पहुँचने के लिए शायद आप उसे करना ना चाहें। मित्रों, कई बार जनरल ट्रेन में जो है <clears throat> बिना टिकट के लंबी यात्रा करना और न्यूज़पेपर बिछाकर जो है ट्रेन में बैठना, और वो सारे दिन जो है मेरे जीवन में आए। और उस समय भी मैं प्रभु की सेवा करता था और प्रभु के वचन प्रचार करता था। यदि आप जो है विल्डरनेस में फेथफुल नहीं रहेंगे तो आप जो है कनान में भी फेथफुल नहीं रहेंगे। यदि मरुस्थल में फेथफुल नहीं है तो वायदे किए हुए देश जो है कनान में भी आप जाएंगे, वहाँ पर भी आप विश्वास योग्य नहीं रहेंगे। बहुत उतार चढ़ाव हमारे जीवन में आता है। दाऊद कहता है, चाहे मैं घोर अंधकार के तराई में भी होकर चलूँ फिर भी हानि से न डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। चाहे किसी भी परिस्थिति में हो क्यों ना हो, कोई भी अवसर हमारे सामने क्यों ना हो, जो है हमें उसे बहुमूल्य समझना है, उसको उपयोग करना है। ये जानकर कि परमेश्वर चाहता है कि मैं इस संकट की घड़ी से, इस कठिन परिस्थिति से मैं गुजरूं। आप अपने बीमारी में पड़े हुए हैं, अपने दुख में है, तकलीफ में है, तो उसमें कुड़कुड़ाइए मत।
उस समय भी जो भी सकारात्मक आप कर सकते हैं अपने जीवन को बनाने के लिए, परमेश्वर की महिमा के लिए, आप उसे जरूर करें। हर व्यक्ति को जो है 24 घंटे ही मिलते हैं और इस 24 घंटे को, ये समय को जो है आप बचा नहीं सकते, सेविंग नहीं कर सकते कि I will save my time. No, you have to spend your time. आपको अपने समय को खर्च करना है और किस प्रकार से आप समय को खर्च करते हैं वो आपके जीवन में होने वाली बातों को जो है नियुक्त करेगा, आपके भविष्य को नियुक्त करेगा। So if you want to live a wise living, a wise lifestyle, new lifestyle के विषय में बोल रहा हूँ, Wise Lifestyle, तो ये लाइफस्टाइल जो है आपको समझना पड़ेगा कि जितना भी अपॉर्चुनिटी आपके पास आ रहा है, जितना भी समय आ रहा है, तो आप उसको उसका उपयोग करना पड़ेगा। Make the best use of your time. अपने समय का उपयोग करें, अपने अवसर का उपयोग करें। क्यों? क्योंकि डेज आर इविल लिखा है, क्योंकि दिन बुरे हैं। और भी कठिनाई और भी चुनौती आते चले जाएगी। हमें लगता है कि हमारे जीवन में ही चुनौती है, नहीं, इससे पहले जो लोग थे हमसे पहले, हमारे पूर्वज, उनके जीवन में काफ़ी चुनौती था और आने वाले दिनों में और भी चुनौतियाँ होती चली जाएगी। आप न्यूज़पेपर उठाइए, आपको पता चलेगा दिन बुरा है, समय बुरा है। आपको खोजना पड़ेगा कि कोई अच्छा न्यूज़ आज मिले। बुरा न्यूज़ से पूरा न्यूज़पेपर जो है भरा हुआ है। आप टीवी चैनल ऑन कीजिए, बुरे न्यूज़ से पूरा टीवी चैनल जो है भरा हुआ है। दिन बुरे चल रहे हैं, इसलिए जो भी अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है आप उसका उपयोग कीजिए। आप एक लेक्चरर बनना चाहते हैं कॉलेज में, तो अभी नहीं अवसर मिला है, आपको नौकरी नहीं मिली है, कम से कम ट्यूशन पढ़ाइए। ट्यूशन पढ़ा के भी आप कमा सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। मैंने कई लोगों को देखा है ट्यूशन पढ़ा के जो है बहुत पैसे कमाए और अपने जीवन को अच्छी तरह से चला रहे हैं। Make the best use of your time. ये जो समय जो है आप जो है जिससे गुजर रहे हैं, परमेश्वर चाहता है कि आप उससे गुजरे। एक किसान जब बीज बोता है तो वो दो तरीके से जो है अपनी आ, आ, भावना व्यक्त कर सकता है। डेली जाकर खेत के पास कुड़कुड़ा के कि अरे अभी तक जो है पौधा नहीं उगा है, अभी तक मेरे को फसल नहीं मिला है, या वो समय का इंतज़ार करेगा, वो राइट समय का इंतज़ार करेगा और परमेश्वर को धन्यवाद देगा, प्रार्थना करेगा और कुड़कुड़ाएगा नहीं और मेहनत करेगा और सफलता उसे मिलेगी, समय पर जो है उसका फसल भी आएगा। आपका और मेरा जीवन ऐसा ही होना चाहिए। अवसर को बहुमूल्य समझे, समय जो आ रहा है उसको बहुमूल्य समझे और जो भी आपके सामने है उसे करें, ताकि जो है आप एक अच्छे जीवन शैली को अपने जीवन में लगा सकें। So I am talking to you about the wise lifestyle. For that make Every use of your time. Second thing, दूसरी बात जो है एक Wise Lifestyle लाने के लिए हमें करना है, understand the will of God. सत्रह पद में देखते हैं, यहाँ लिखा हुआ है, इस कारण निर्बुद्धि ना हो पर ध्यान से समझो कि प्रभु की इच्छा क्या है। लिखा निर्बुद्धि ना हो, यानी कि बहुत सारे लोग निर्बुद्धि होकर कार्य करते हैं, वो जो है अपने बुद्धि का इस्तेमाल नहीं करते हैं। यहाँ पे लिखा है कि पर ध्यान से समझो कि प्रभु की इच्छा क्या है। परमेश्वर की इच्छा हमारे जीवन के लिए क्या है, बहुत जरूरी है। यदि आप रोमियो उसका बारह अध्याय और दो पद में पढ़ेंगे तो यहाँ ऐसा लिखा है, इस संसार के सदृश ना बनो, परंतु तुम्हारे मन के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। परमेश्वर की इच्छा आपके जीवन के लिए क्या है? परमेश्वर की इच्छा जो है आपके जीवन के लिए है वो ये है, वो भली इच्छा है, भावती इच्छा है और सिद्ध इच्छा है। His good, pleasing and perfect will is for you. परमेश्वर आपको नुकसान पहुंचाना नहीं चाहता है, परमेश्वर चाहता है आप अपने जीवन में आगे बढ़े। लिखा है संसार के सदृश ना बनो। संसार का, का जो सिस्टम है, do not accept the system of the world. मतलब किसी का टांग खींचकर आगे बढ़ जाना, किसी के विरुद्ध में बुरा सुनना, बुरा बोलना, ये है संसार का सिस्टम। अपने दुष्टता का इस्तेमाल करके जो है दूसरों को नीचा दिखाना, हाँ, माँ बाप का रिस्पेक्ट नहीं करना, जमीन जगह के लिए हमेशा लड़ते रहना, अपने परिवार वाले का बलिदान करके दूसरों को जो दूर है उससे ज़्यादा प्रेम रखना और जो परिवार में है उससे प्रेम ना रखना, ये संसार का सिस्टम है। लिखा है कि संसार के सदृश ना बनो, लेकिन अपने चाल चलन को ठीक करो और परमेश्वर के भली भावती और सिद्ध इच्छा को जानो। तो इस बात को समझ ले कि परमेश्वर का जो इच्छा है आपके लिए वो भली भावती और सिद्ध है। और इस बात को समझो, understand the will of God, समझो कि परमेश्वर की इच्छा तुम्हारे लिए क्या है। अगर will of God देखते हैं तो उसको आप दो प्रकार से बांट सकते हैं। एक है जनरल will of God, एक है स्पेसिफिक will of God. परमेश्वर का सामान्य इच्छा जो सारे मनुष्य जाति के लिए है, और परमेश्वर की इच्छा जो खास आपके लिए है। मैं आपको इस प्रकार से बताता हूं कि परमेश्वर जो है कि इच्छा है कि उद्धार, माफी, परमेश्वर का प्रेम, ये सारे चीज जो है आराधना, ये परमेश्वर का इच्छा है, सारे मनुष्य जाति का है कि सबके को उद्धार मिले, सबको पापों की क्षमा मिले। परमेश्वर की इच्छा है कि सब जो है उसकी आराधना करे, स्तुति करे, सब जो है आगे बढ़े, किसी को नुकसान पहुंचाने का नहीं है लेकिन उन्नति देने का है। यह है जनरल विल ऑफ God. दूसरा है स्पेसिफिक विल ऑफ God. वो खास इच्छा, परमेश्वर चाहता है कि आप नौकरी करें, लेकिन कौन सी नौकरी करें ये सबके लिए एक समान नहीं है। वो खास आपके लिए जो है प्रभु जो चाहता है उसे करे, वो आपको परमेश्वर बताएंगे, पवित्र आत्मा बताएंगे। दूसरी बात है, जैसे परमेश्वर चाहता है मान लीजिए आप शादी करें, लेकिन किससे शादी करें ये आपको पवित्र आत्मा लीड करेंगे। यह है specific will of God. So it is very important for us to understand what is the will of God for me, what is the general will of God and what is the specific will of God. कई बार हम सोचते हैं कि चाहे उस व्यक्ति के लिए जो प्रभु ने किया एग्जैक्टली वो मुझे चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं। या वो व्यक्ति जिस प्रकार से है मुझे भी वैसा ही बोलना है, मुझे भी वैसा ही करना है, मुझे भी वही प्राप्त करना है। नहीं मित्रों, परमेश्वर की इच्छा शायद आपके लिए वैसा नहीं है। इसलिए लिखा हुआ है कि पर ध्यान से समझो कि प्रभु की इच्छा क्या है। ध्यान से समझो, प्रभु की इच्छा को समझना जो है, समझने के लिए आपको ध्यान लगाने की जरूरत है, आपको जो समय बिताने की जरूरत है। प्रभु तो आपसे बात करना चाहता है, लेकिन कई बार आप और हम जो है उसके सुनते नहीं हैं। सो ए Wise Lifestyle, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले मैंने बताया make the best use of your time. दूसरा चीज़ मैंने बताया understand the will of God, परमेश्वर की इच्छा को समझे। और तीसरी बात है be filled with the Holy Spirit, be filled by the Holy Spirit. पवित्र आत्मा से भर जाए, तब आप जो है एक अच्छा जीवन शैली अपने जीवन में देखने पाएंगे। आप वो 18 पद से देखें क्या लिखा हुआ है, दाखरस से मतवाले ना बनो क्योंकि इसमें लूचपन होता है, पर आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ। दाखरस से मतवाले ना बनो क्योंकि इसमें लूचपन होता है। यहां पर जो है दो आज्ञा दी गई है, दो इंपैरेटिव्स है यहां पर, कमांड है यहां पर। एक तो है कि दाखरस के मतवाले ना बनो और दूसरा है आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ। और उसके बाद जो है वहाँ पे जो है बताया गया है, और वो बताया गया है कि अगर आप दाखरस से मतवाले हो जाएँगे, आप दारू पीने वाले हो जाएँगे, पियक्कड़ हो जाएँगे, तो क्या होगा, उसमें क्या होगा, लूचपन होता है। एक्सेसिव आप ज़्यादा पीने लगे तो आप जो है क्या करेंगे, आप ड्रग्स, अल्कोहल, गंदी गंदी बातों में, सब बातों में आप शामिल हो जाएँगे। जो शराब क्या करता है, दाखरस क्या करता है, उसमें जब आप एक्सेस ले लेंगे, मतवाले हो जाते हैं, तो वो क्या आपके सोचने समझने की क्षमता को ख़त्म कर देता है और आपको क्या भला है क्या बुरा है उसका भेद नहीं रहता, उसका अंतर नहीं रहता। इसलिए लिखा है कि दाखरस के मतवाले ना बनो, क्योंकि उसमें लूचपन होता है, उससे आपको, अ, मतवाले हो जाएँगे तो कोई फायदा नहीं है, आपको हानि होगा। लेकिन आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ। आत्मा क्या करता है, दाखरस का से परि-, मतवाले से के विरोध में क्या है, ऑपोजिट क्या है, आत्मा से पौलुस बोलता है कि परिपूर्ण होते जाओ। जब आप आत्मा से परिपूर्ण हो जाएँगे तो वो क्या होगा, आपके जीवन को अच्छे रास्तों पर ले जाएगा, अच्छे जीवन शैली के ऊपर ले जाएगा, आपको ज्ञान और बुद्धि देगा, कठिन कठिन कामों को कैसे अपने जीवन में सॉल्व करना है वो बताएगा। आत्मा आपको अगुवाई करेगा, आत्मा आपको परमात्मा परमेश्वर से जोड़ेगा, आत्मा आपको बताएगा कि किस प्रकार से अपने घर में एक अच्छा रिलेशनशिप, अच्छा माहौल रख सकते हैं। आत्मा आपको बताएगा कि प्रत्येक दिन जो है अपने समय का और अवसर का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। आत्मा आपको बताएगा कि परमेश्वर की इच्छा क्या है। देखिए, परमेश्वर आत्मा है और परमेश्वर आपके शरीर से, आपके नाखून से, आपके हाथ से, चमड़ी से बात नहीं करेगा। परमेश्वर आत्मिक लोगों से बात करता है, परमेश्वर आपके आत्मा से बात करता है। इसलिए लिखा है वचन में कि पवित्र आत्मा हमारे आत्मा को ये गवाही देता है कि हम परमेश्वर के संतान हैं। हालेलुया। तो यदि आप आत्मिक नहीं हैं और आप चाहते हैं परमेश्वर आपसे बात करे तो यह असंभव है। क्यों? क्योंकि परमेश्वर आत्मा है, परमेश्वर आत्मिक है और ये आत्मा आपके आत्मा से बात करेगा। आप शारीरिक है, आप स्वाभाविक है, तो आत्मिक बातों को आप समझ नहीं पाएँगे। इसलिए मित्रों, लिखा है, पौलुस बोलता है कि तुम जो है मैं से मतवाले, यानी कि जो है तुम जो है दाखरस से मतवाले मत बनो, लेकिन किससे भरते जाओ, पवित्र आत्मा से भरते जाओ, ताकि तुम परमेश्वर के इच्छा को समझ सकोगे। हालेलुया। एक अच्छी जीवन शैली, एक Wise Lifestyle को तुम अपने जीवन में देखने पाओगे। इसलिए यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट दिया गया है।
अगर आप पवित्र आत्मा से भरते चले जाएंगे, परमेश्वर की आत्मा से भरते जाएंगे, तो क्या होगा? उन्नीस पद में लिखा है, और आपस में भजन और स्तुति गान और आत्मिक गीत गाया करो और अपने अपने मन में प्रभु के सामने गाते और कीर्तन करते रहो। तो सबसे पहले क्या होगा? Those who are filled with the Holy Spirit, they will worship God. वो परमेश्वर की आराधना करेंगे, परमेश्वर की स्तुति करेंगे, उसके लिए गीतों को गाएंगे, उसके लिए भजन करेंगे, उसके लिए, अ, जो है आत्मिक गीत गाएंगे, अ, और है कीर्तन करेंगे और उसकी स्तुति आराधना करेंगे। हालेलुया। और हम जानते हैं कि जब स्तुति आराधना ऊपर जाएगी तो आशीष लेकर हमारे जीवन में नीचे आएगी। तो जो परमेश्वर को की पवित्र के पवित्र आत्मा से भरे होते हैं, उसके जीवन में क्या होता है? वो परमेश्वर के का वर्शिप करते हैं। उसके बाद क्या होता है? जब आप पवित्र आत्मा से भरते जाएंगे तो क्या होगा? They are thankful to God. वो परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं सब बातों में लिखा, बीस पद में लिखा, और सदा सब बातों के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता का धन्यवाद करते रहो। Those who are filled with the Holy Spirit, their hearts are filled with gratitude, with thankfulness. आप जो है सबको धन्यवाद देंगे। जो आपके लिए अगर कुछ करता है आप उसको भी thank you बोलेंगे, परमेश्वर को भी thank you बोलेंगे। यीशु मसीह के नाम से जो है आप परमेश्वर पिता के प्रति हमेशा धन्यवादित रहेंगे। Those who are filled with the Holy Spirit, those, um, who are, uh, baptized with the Holy Spirit, they will always praise God. They will always be thankful to God. And they will also be submitted to one another. इक्कीस पद में क्या लिखा? मसीह के भय से एक दूसरे के अधीन रहो। वो क्या करेंगे? एक दूसरे के प्रति जो है क्या करेंगे? एक दूसरे के अधीन होते रहेंगे मसीह के भय से। जो पवित्र आत्मा से भरे हैं एक दूसरे के अधीन होंगे, लेकिन जो पवित्र आत्मा से भरे नहीं है वो एक दूसरे से लड़ाई करते रहेंगे, वो एक दूसरे की चुगली करते रहेंगे, वो सोचते रहेंगे भाई इसको कैसे मिल गया, ये तो मुझे मिलना चाहिए, ये मेरे पास होना चाहिए, इसके पास कैसे आ गया। मैं आपको उत्साहित करना चाहता हूँ, दाखरस के मत वाले ना बनिए, क्योंकि उसमें लूचपन होता है। आप लुच्चा लफंगा बन जाएंगे, आपसे लोग नफरत करने लगेंगे। लेकिन पवित्र आत्मा से भरते जाइए तो उससे क्या होगा? आपके जीवन में स्तुति आराधना दिखेगी, आप परमेश्वर के प्रति धन्यवादित हो जाएंगे। आप क्या करेंगे? यीशु मसीह के भय से, भय में एक दूसरे के, अ, में जो है आप सबमिट करेंगे, एक दूसरे को, एक दूसरे के अधीन हो जाएंगे, एक दूसरे को की बड़ाई करेंगे, एक दूसरे को उत्साहित करेंगे। ये सारी बातें जो है जब आपके जीवन में आएगी तो एक नया जीवन शैली आप अपने जीवन में देखने पाएंगे।
तो आपने आज सीखा कि एक नए जीवन शैली, एक Wise LIFESTYLE को हम कैसे जिए। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले plan how to make use of your time. अपने समय का कैसे सदुपयोग करना है उसके लिए आप योजना बनाइए। Study the Bible and understand what is the general will of God for everybody. Bible को पढ़िए और जानिए कि परमेश्वर का जो है सामान्य जो है इच्छा सारे लोगों के लिए क्या है। Then be careful in discerning the specific will of God. आपके जीवन के लिए परमेश्वर का खास इच्छा क्या है उसको जानिए। Then seek to be filled with the Holy Spirit. आप लगातार जो है परमेश्वर की आत्मा से भरते चले जाए। यदि मित्रों, यदि आप ऐसा करेंगे तो एक नया जीवन शैली आप देखेंगे और अपने जीवन में आप मगन होते जाएँगे, परमेश्वर के आशीष में परिपूर्ण होते जाएँगे। आपका रिलेशनशिप परमेश्वर के साथ और लोगों के साथ और भी बेहतर होते जाएगा। परमेश्वर आपको बहुत आयत से आशीष दे। आइए मैं आपके लिए प्रार्थना करूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप और भी वीडियोस इस प्रकार से देखना चाहते हैं तो ज़रूर से यूट्यूब में Rakesh Paul जीएनसी को सब्सक्राइब करें और हमारे प्रोग्राम को आप मदद करें, हमारे लिए प्रार्थना करें, हमें आर्थिक रूप से मदद करें ताकि हम और भी इस प्रकार के कार्य, कार्यक्रम को लंबे समय तक चलाते रहें। मैं आपके लिए प्रार्थना करना चाहता हूँ। प्रभु यीशु मसीह, इस समय मैं सारे व्यूअर्स के लिए प्रार्थना करता हूँ। प्रभु, इनके जीवन में आप काम कीजिए कि एक नए जीवन शैली के साथ खुदावंद ये अपने जीवन को बिता सके, पुरानी बातों को बीतते हुए देख सके पिता, और नई बातों को अपने जीवन में ले ले प्रभु यीशु मसीह। पवित्र आत्मा से भरते हुए पिता परमेश्वर, आ, आ, वो लोग अपने जीवन को जिए पिता परमेश्वर। यदि घर में कोई तकलीफ है खुदावंद, उनके तकलीफों को दूर कीजिए। पवित्र आत्मा अपने सामर्थ्य के कार्य कीजिए। आज जो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो रहा है, जो सोच विचार में खुदावंद ऊंच नीच हो रही है, प्रभु उन सारी बातों को आप दूर कीजिए पिता परमेश्वर। लोग खुदावंद अपने फोकस को खुदावंद समस्या पर ना लगाकर आप पर लगाए, क्योंकि समाधान आप लाने वाले हैं। यीशु मसीह के नाम से आपकी महिमा खुदा उन सारे व्यूअर्स के जीवन में होनी चाहिए। धन्यवाद देते प्रभु, इस विनती को यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं, आमीन, आमीन। सबको जय मसीह की।